BBC Duniya में आज देखिए, अब रूसी हमले के निशाने पर पूर्वी Ukraine. रूस ने किए पूर्वी यूक्रेन पर मिसाइल हमले.लुहांस्क के गवर्नर ने कहा, हर तरफ से हो रहा है हमला। Ukraine ने कहा, रूस के साथ की गई युद्धबंदियों की अदला बदली और इस जंग की वजह से कैसे बढ़ रही है दुनिया में महंगाई, बताएंगे आज कवर स्टोरी में। स्वागत है आपका BBC Duniya में, मैं हूं Sarika सिंह। तेज होती रूसी कार्रवाई के बीच कैसे गई सैकड़ों बच्चों की जान, कार्यक्रम में होगी इस पर बात, लेकिन पहले हेडलाइंस। बीते 24 घंटों में भारत के कोरोना संक्रमण मामलों में आई गिरावट। एक दिन में आए एक हज़ार दो सौ सैंतालीस नए मामले। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख डॉक्टर गेब्रेयेसस ने रखी पीएम मोदी के साथ जामनगर में WHO global centre for traditional medicine की नींव। कहा, दुनिया अब भारत आएगी। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में स्कूल और ट्यूशन सेंटर में बम धमाके, छह की मौत, बीस से ज्यादा घायल। दो आत्मघाती हमलावरों ने किए दो धमाके और एक बम को बोरे में रखकर छोड़ा था स्कूल के अंदर। किसी ने नहीं ली है हमलों की जिम्मेदारी। आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका में ईंधन की भारी किल्लत को लेकर भड़के प्रदर्शन। हजारों बाइक सवार और बस ड्राइवरों ने टायर जलाए। राजधानी को जा रहे मुख्य रास्ते रोके। आज ही ईंधन की कीमत में की गई साठ फीसदी की बढ़ोतरी। श्रीलंका ने आईएमएफ से मांगी आपात आर्थिक मदद। संयुक्त राष्ट्र के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने दी चेतावनी। अफ्रीका में लंबे समय से जारी सूखे की वजह से दो करोड़ लोगों पर मंडरा रहा है भूखमरी का खतरा। पिछले चालीस सालों की तुलना में इस बार इथियोपिया, सोमालिया और कीनिया में सूखे ने बनाया रिकॉर्ड। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। रूस के हमलों का रुख अब Ukraine के पूर्वी इलाकों की ओर हो गया है। रूस के हमले अब Donbas में कहर बरपा रहे हैं। रूस Ukraine का यह युद्ध खासतौर पर युद्ध की नई, Ukraine की नई पीढ़ी पर भारी पड़ रहा है। इस युद्ध में अब तक कई लोग मारे गए हैं। कईयों को ये युद्ध इतने गहरे जख्म दे चुका है जिसे भरने में शायद पूरी जिंदगी लग जाए। इस बीच युद्ध से दुनिया के लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी कैसे प्रभावित हो रही है, इसकी चर्चा कवर स्टोरी में। और रूस ने Ukraine के पूर्वी हिस्से पर एक बार फिर हमले तेज किए हैं, ये कहना है Ukraine की सेना का। Ukraine के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने बीती रात देश को संबोधित करते हुए कहा कि उनके सैनिक पूर्वी Donbas इलाके को बचाने के लिए आखिर तक लड़ेंगे।
Зараз вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувалися.
अभी हमारा आकलन है कि रूसी सेना ने Donbas के लिए लड़ाई शुरू कर दी है। वे इसके लिए लंबे वक्त से तैयारी कर रहे थे।
Дуже значна частина всієї російської армії зараз сконцентрована для цього наступу.
रूसी सेना का बड़ा हिस्सा अब इस हमले पर फोकस कर रहा है। चाहे कितने भी रूसी सैनिक यहाँ आ जाएं, हम लड़ते रहेंगे।
Скільки б туди не зганяли російських військових, ми будемо боротися.
हम अपनी रक्षा करते रहेंगे।
रूसी सेना की ओर से तेज हुई बमबारी की वजह से हजारों लोग पूर्वी यूक्रेन से भाग रहे हैं। रूस Donbas इलाके में अपनी सैनिकों की संख्या बढ़ा रहा है। इस इलाके में पिछले आठ सालों से यूक्रेनी सेना रूस समर्थित अलगाववादियों से लड़ रही है। पूर्वी यूक्रेन से बीबीसी संवाददाता जॉनथन बील की यह रिपोर्ट।
Donbas में अब ऐसे ही दृश्य नजर आते हैं, ऐसी ही आवाजें सुनाई देती हैं। सेवरेदोनेत्स्क, एक और शहर, एक और ठिकाना जहां रूस बमबारी कर रहा है। हमने सुरक्षित जगहों पर पनाह ले रहे परिवारों से बात करने की कोशिश की, लेकिन गोलीबारी की आवाजें लगातार पास आती महसूस होने लगी थीं।
Well, we just came here to go to a, a shelter, but they're shelling a bit close to us.
हम अभी यहाँ आए हैं एक शेल्टर तक जाने के लिए, लेकिन हमारे काफी करीब गोलाबारी हो रही है, इसलिए हमें बाहर निकलना पड़ेगा।
And so
अभी काफी ज्यादा गोलाबारी हो रही है।
going on at the moment.
रूस जब जंग लड़ता है तो किसी भी जगह को पवित्र नहीं मानता। ये Donbas की सबसे पवित्र जगहों में से है, लेकिन फिर भी स्पियाटोगोर्स्क की ऐतिहासिक चर्च रूसी हवाई हमले की चपेट में आने से बच नहीं पाई। कुछ लोग जो यहाँ रह गए हैं उन्हें खाने के लिए लाइन लगाकर खड़ा रहना पड़ रहा है। हालांकि ये लोग सिर्फ भूखे ही नहीं हैं, ये डरे हुए भी हैं।
मैं हर दिन रोती हूँ। कौन सा भगवान ऐसी चीजें होने देगा? किस भगवान से हम ये सब रोकने के लिए गुहार लगाएं?
इस शहर में अब सेना की भारी मौजूदगी है। कुछ किलोमीटर आगे रूसी सेना उत्तर की ओर से आगे बढ़ रही है। एक यूक्रेनी सैनिक ने हमें ये ड्रोन तस्वीरें भेजी हैं, जो बताता है कि कैसे रूसी सेना की टुकड़ियों को रोकने के लिए उन्होंने किस तरह एक पुल उड़ा दिया। लेकिन इन्हें पता है कि अभी और रूसी सैनिक आएंगे।
हमें पता है कि रूसी सेना और सैनिकों को इस इलाके में तैनात कर रही है, लेकिन जितना संभव है हम वो कर रहे हैं। हम रूसियों को खदेड़ने और अपने शहर को कब्जे से बचाने के लिए तैयार हैं। हम आखिर तक अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए लड़ेंगे।
हम दक्षिण की ओर बढ़े। सड़कें पूरी तरह खाली थीं। जल्द ही हम इसकी वजह समझ गए। वजह है धुएं का गुबार। एक बार फिर हम रूसी गोलाबारी की रेंज में थे। लगातार बमबारी की वजह से अवदीवका शहर भी प्रभावित हो रहा है। यहां ये लोग दैवीय हस्तक्षेप के लिए प्रार्थना कर रहे हैं।
Nowhere here is safe within range of Russian artillery. And as we've seen, Russia is pushing forward from the north, from the east, and from the south.
रूसी सेना की गोलाबारी की रेंज में कोई भी सुरक्षित नहीं है। जैसा कि हमने देखा है कि रूसी सेना पूर्व और दक्षिण की ओर से आगे बढ़ रही है।
And there's a real danger that Ukraine's forces here could be surrounded.
यूक्रेनी सेना पर दोनों तरफ से घिर जाने का खतरा है। फिलहाल वो डटे हैं। अवदीवका में बचे हुए नागरिक भी डटे हैं। लेकिन सवाल है, आखिर कब तक?
तो पूर्वी Ukraine का ये इलाका पुतिन के लिए रणनीतिक तौर पर महत्वपूर्ण हो गया है, इसलिए अब हमलों का रुख भी पूर्वी इलाकों की ओर हो गया है। और रूस Ukraine जंग को एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और इसका खामियाजा रूस और Ukraine के लोगों के साथ साथ दुनिया के कई देशों के लोग भी उठा रहे हैं, क्योंकि जीने के लिए खर्च में रिकॉर्ड तेजी देखी जा रही है इस युद्ध की वजह से। संयुक्त राष्ट्र ने चेताया है कि मार्च के महीने में दुनिया भर में खाने पीने की चीज़ों की कीमतों में रिकॉर्ड उछाल देखा गया है। फ़ूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के प्रमुख ने इसे लेकर चिंता जताई है।
Price for staple food.
गेहूँ और खाद्य तेल जैसी चीजों के दाम बढ़ रहे हैं। इस वजह से दुनिया भर के उपभोक्ताओं पर बोझ भी बढ़ गया है, खासकर गरीब लोगों पर। और Ukraine के युद्ध ने हालात और खराब कर दिए हैं। खान पान की चीजों के साथ साथ ऊर्जा की कीमतें भी बढ़ रही हैं, जिससे उपभोक्ताओं और देशों की खरीदने की क्षमता और कम हो रही है। लोगों पर यह अतिरिक्त बोझ ऐसे वक्त पर पड़ रहा है जब स्वास्थ्य और महामारी को कंट्रोल करने के लिए हो रहा खर्च कई सरकारों के बजट को कम कर रहा है।
लेकिन महँगाई के लिए सिर्फ युद्ध ही जिम्मेदार नहीं है। खाद्य पदार्थों की कीमतों में बढ़ोतरी रूस के Ukraine पर हमले के बाद ही शुरू नहीं हुई है। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के मुताबिक 2021 में वैश्विक स्तर पर खाद्य पदार्थ की कीमतों में 30 फ़ीसदी की बढ़ोतरी देखी गई। किसी एक दशक का ये सबसे बड़ा महँगाई का आंकड़ा है और इसकी वजह भी हैं। ईंधन के दामों में बढ़ोतरी, कोरोना महामारी की शुरुआत से ही तेल की कीमतों में बढ़ोतरी देखी गई और ये अब तक जारी है। दुनिया के कई देशों में इस वक्त ईंधन की कीमतें आसमान छू रही हैं और दुनिया भर में माल ढुलाई करने वाली कंपनियाँ महामारी के बाद हालात बेहतर होने पर मांग में आई तेजी से जूझ रही हैं। और कोरोना महामारी के दौरान मजदूरों की कमी, फैक्ट्री बंद होने और अन्य वजहों से भी खाद्य पदार्थों की कीमतों में कमी आई है। और भारत में भी हालात बेहतर नहीं है। पिछले साल के मुकाबले इस साल चीज़ों और खाने पीने की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी हुई है। कपड़ों की कीमत नौ दशमलव छह फीसदी बढ़ गई है। जूते और चप्पल की कीमत ग्यारह दशमलव दो नौ फीसदी उसमें बढ़ोतरी दर्ज हुई है। खाने में इस्तेमाल होने वाले मसालों की कीमत आठ दशमलव पाँच शून्य फीसदी बढ़ी है, तो तंबाकू में दो दशमलव नौ आठ फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। घर रेस्तरां में इस्तेमाल होने वाली सब्जियों के दाम ग्यारह दशमलव छह चार फीसदी बढ़े हैं। साथ ही खाद्य तेल की कीमत पिछले साल के मुकाबले अट्ठारह दशमलव सात नौ प्रतिशत बढ़े हैं। दूध और उससे बने उत्पादों की कीमत चार दशमलव सात एक फीसदी बढ़ी है और फल में दो दशमलव पाँच चार की बढ़ोतरी देखी गई है। और मांस मछली नॉनवेज फूड जो है उसकी कीमतें पिछले साल के मुकाबले नौ दशमलव छह तीन प्रतिशत बढ़ी है। और वर्ल्ड बैंक के बाद अब आईएमएफ ने भी मौजूदा वित्त वर्ष 2022-23 का ग्रोथ रेट अनुमान घटा दिया है। जनवरी में आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए 9 फीसदी के आर्थिक विकास दर का अनुमान लगाया था, लेकिन अब उसे घटाकर आठ दशमलव दो फीसदी कर दिया गया है। आपको बता दें कि Ukraine और रूस दोनों बुनियादी खाद्य पदार्थों के बड़े निर्यातक हैं।
और एक साथ मिलकर ये देश पूरी दुनिया का लगभग एक तिहाई गेहूं निर्यात करते हैं। दोनों देश दुनिया भर में कुल निर्यात का 20 फीसदी मक्का, 80 फीसदी सनफ्लावर ऑयल निर्यात करते हैं। अफ्रीकी देश समेत कुल 45 कम विकसित देश अपने गेहूं का निर्यात एक तिहाई हिस्सा रूस और Ukraine से मंगाते हैं और यही वजह है कि ये देश इस युद्ध से सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। और ब्रेक के बाद दिखाएंगे जंग की भेंट चढ़ते Ukraine के बच्चे। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Sarika सिंह। Ukraine के अधिकारियों का कहना है कि रूस के हमले के बाद Ukraine अब तक 205 बच्चों की मौत वहां पर हो चुकी है। हालांकि असल संख्या इससे भी कहीं ज़्यादा होने की संभावना है। बीबीसी संवाददाता योगिता लिमय जंग की मार झेल रहे परिवारों से लगातार संपर्क में है और इस रिपोर्ट में ये समझने की कोशिश कर रही हैं कि इस जंग का Ukraine के बच्चों पर क्या असर पड़ रहा है। इस रिपोर्ट की कुछ तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं।
किसी भी माता-पिता के लिए सबसे बुरा पल, एक पिता की अपने बच्चे से वो आखिरी बात, एक समुदाय जिसे जंग ने बिखेर दिया। जिस बच्चे को वो प्यार करते थे, यहाँ उसकी याद में साथ खड़े हैं। ये यलीसे रैपकॉन्स की दादी हैं। वो तेरह साल के थे। एक महीने पहले जब उनका परिवार अपना गांव छोड़कर जाने की कोशिश कर रहा था, तब रूसी सैनिकों की गोलीबारी से उनकी मौत हो गई थी। उन्हें एक विनम्र मददगार लड़के के तौर पर याद किया जा रहा है, जिसे लड़ना पसंद नहीं था, जो आक्रामक खेल खेलने से भी इनकार कर देता था। बेटे को ले जाने से पहले आखिरी बार उनकी मां ईना ताबूत पर फोटो ठीक करती हैं। ऐसे पलों में जंग की क्रूरता साफ नजर आती है।
मैं चाहती हूँ कि दुनिया रूस के अपराधों के बारे में जाने। मैं चाहती हूँ हर पीड़ित की गिनती की जाए। रूसी सैनिकों ने हमें जाने दिया, यहाँ तक कि हमें अलविदा भी कहा, लेकिन जैसे ही हम खेत पार करने लगे, उन्होंने हर ओर से हम पर फायरिंग शुरू कर दी। मैंने अपने छोटे बेटे को खेत में रेंग रेंग कर बचा लिया। अब वही मेरे जीने की वजह है।
यलीसे उन 200 बच्चों में से एक हैं जो रूस Ukraine जंग में अब तक मारे गए हैं।
इस जंग का Ukraine के बच्चों पर क्या असर पड़ा है, वो उन जगहों पर साफ नजर आता है जहां वो कभी हुआ करते थे। दो तिहाई को अपना घर छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था। कीव के पास बूचा शहर के स्कूल का इस्तेमाल रूसी सैनिकों ने अपने बेस के तौर पर किया था।
Hundreds of
Ukraine में सैकड़ों स्कूल और कॉलेज क्षतिग्रस्त हो चुके हैं, कई खाली पड़े हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को अपना सब कुछ छोड़कर भागना पड़ा। जब आप ऐसे किसी क्लासरूम से गुजरते हैं तब बहुत सारे सवाल आपके मन में आते हैं। रूसी हमले से पहले यहाँ का माहौल कैसा रहा होगा? कौन थे वो बच्चे जो यहाँ बैठा करते थे? क्या वो अब भी जिंदा हैं? क्या उनका परिवार जीवित है? हमने बूचा के एक छात्र की कहानी जाननी शुरू की। इलिया बुबकोव अपने पूरे परिवार के साथ अब कीव में एक जर्जर सरकारी इमारत के एक कमरे वाले घर में रहते हैं। वो पिछले महीने मार्च में एक मानवीय कॉरिडोर के जरिए हिंसाग्रस्त इलाके से निकलने में कामयाब रहे।
वहाँ से भागकर निकलना बहुत मुश्किल था। हम डरे हुए थे कि किसी भी वक्त कोई गोली हमें न लग जाए। यहाँ पर भी मैं अभी तक ये बात अपने दिमाग से नहीं निकाल पाया हूँ कि जंग अब भी चल रही है। मुझे सपने आते हैं कि रूसी सैनिक मेरे परिवार को मार डालेंगे या बंधक बनाकर ले जाएंगे। तब अचानक से मेरी नींद टूट जाती है।
इन बच्चों ने इस सुरक्षित जगह तक पहुंचने से पहले जलती हुई इमारतों, नष्ट हो चुके टैंकों और सड़कों पर बिखरी लाशों को देखा है। वैलेंटीना बताती है कि ये सब देखने के बाद बच्चे ऐसे मुश्किल सवाल पूछते हैं जिनके जवाब देना कठिन है।
Одним життям у них все було.
मुझे इन्हें समझाना पड़ता है कि वो पहले एक सामान्य जीवन जीते थे, जहां उनके पास सब कुछ था, और अब ये समझाना पड़ता है कि उन्हें चुनौतियों को समझना होगा।
लेकिन यलीसे जैसे बच्चों को तो बड़े होने का मौका ही नहीं मिला। ये दर्द Ukraine के कई परिवारों के लिए अभी खत्म नहीं हुआ है। हर दिन हजारों युवाओं की जान जोखिम में है। Yogita Limaye, BBC news.
और जंग से तबाह हो रही है Ukraine की एक पूरी नई पीढ़ी। और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद प्रतिबंधों के बीच क्यों बरकरार है राष्ट्रपति पुतिन का सकारात्मक रवैया, इस बारे में जानेंगे एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Sarika सिंह। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि रूस की अर्थव्यवस्था को कमजोर करने के लिए पश्चिमी देशों ने जो प्रतिबंध रूस पर लगाए हैं, उसने खुद पश्चिमी देशों की अर्थव्यवस्था को सुस्त कर दिया है। ये बयान उस तस्वीर के बाद आया जो रूसी वॉरशिप मोस्कावा के डूबने से ठीक पहले ली गई थी। रूसी युद्धपोत मोस्कावा गुरुवार को ब्लैक सी में डूब गया था। रूस के मॉस्को से बीबीसी संवाददाता जेनी हिल की ये रिपोर्ट।
आज की सुबह रूसी सेना के लिए खुशनुमा रही। Ukraine के ठिकानों पर बीती रात हुए रूसी हमलों का राष्ट्रीय टेलीविजन पर गुणगान किया जा रहा है।
Четыре склада вооружения.
हर दिन प्रेजेंटर्स इस बात पर जोर देते हैं कि रूस को बचाने के लिए ये एक सफल और सम्मानपूर्ण मिशन है।
Негативным фактором для
और व्लादिमीर पुतिन कहते हैं कि सब उनके नियंत्रण में है। इससे पहले वो अपनी आर्थिक टीम से मिले और रूसी अर्थव्यवस्था पर पश्चिमी प्रतिबंधों के प्रभाव की बात को खारिज कर दिया।
не удалась.
उन्होंने कहा कि पश्चिम का ये आर्थिक युद्ध विफल हो गया है।
И для самих инициаторов.
पर राष्ट्रपति पुतिन को अपमानजनक नुकसान भी उठाना पड़ा है। वो नहीं चाहते कि उनकी फ्लैगशिप मॉस्कोवा में लगी आग की ये अपुष्ट तस्वीर आप देखें, जिसे Ukraine ने एक सफल हमला बताया था। और वो चाहते हैं कि आप ये मानें कि इस हमले में किसी की जान नहीं गई। अधिकारियों ने नाविकों के सुरक्षित होने की ये तस्वीर जारी की, पर कई लोगों के मरने और गुमशुदा होने की रिपोर्ट्स लगातार आ रही है। रूस के Ukraine पर हमले जारी हैं और मॉस्को के नजदीक वो अगले महीने होने वाली विक्ट्री डे परेड की रिहर्सल कर रहे हैं, जिसमें सोवियत यूनियन के हाथों नाजी जर्मनी की ऐतिहासिक हार को याद किया जाएगा। ये रूसी राष्ट्रपति पुतिन के लिए लोगों के सामने अपनी जंग में जीत का जिक्र करने का अच्छा मौका होगा।
There is now here
अब यहाँ एक बढ़ी हुई आक्रामकता और जल्द से जल्द चीजें करने की भावना है। व्लादिमीर पुतिन ने पूरे Donbas को अपने कब्जे में लेने का लक्ष्य तय किया है और इससे दो बड़े सवाल खड़े होते हैं। पहला, क्या रूसी सैनिक इसे हासिल कर पाएंगे? और दूसरा, अगर ऐसा हो गया तो क्या ये पुतिन की महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए काफी होगा?
और रूस के हमले झेल रही Ukraine में एक नज़ारा बच्चों को राहत देता है। खारकीव में अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन में कुछ लोग बच्चों के लिए पपेट शो दिखाते हैं। राजा रानी, परियों और जानवरों की कहानियां सुनकर बच्चे खुश हो जाते हैं। लगातार बमबारी की आवाज़ सुन रहे बच्चों को ये कहानियां दूसरी दुनिया में ले जाती हैं। और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। BBC Duniya में फिलहाल इतना है।